है लो गाइज वेलकम बैक माई यूट्यूब चैनल आज में लेके आई हो आपके लिए व्लोग और हम जा रहे हैं महंदीपूर बाला जी तो हम आपको लेकर चलते हैं महंदीपूर बाला जी तो यह देखे अब हम ट्रेन में जाने के लिए रेडी है और हम स्टेशन पे आ ग तो यह थोड़ा सा देख रहा है तर उदर थोड़ा सा डर रहा है और यह मेरी बिट्या रानी आ गई है यह मेरी बानी है बानी आ गई है और यह मेरी मदलीलो है और हम सब फैमली के साथ जा रहे हैं तर्शन करने के लिए वी तक हमारी ट्रेन ने आई है दो da friends अब मैं आपको मिलाओंगे अपने पती दीव जी से तो ये मेरे पती डीव जी है लेंसे और आपको दीगे मेरा लला क्या कर रहा है जुसका हो गया टी टायी फोरे यह वर साथ मैं इसकिल भी कारे है आप क्या काई मैं ऊकटारे हो अब हम अपने रोम पे आगे हैं, हम यहां पे ही रोकी हैं, शिर्धाम आश्रम में यहां पे हो अच्छा लग रहा है, अब मैं आपको अपना रोम दिखाँ हूँ है तो गाइज मैं आपको दिखा रही हूँ हमसे बाहर का व्यू और यहां का नीचे का गार्डन है और यहां पी है एक्जिट पॉइंट और मैं अब आपको और चीज दिखाने वारी हूँ जो की यहां का है मंदिर जिसका नाम है शिर्राम गर्भार और प्लीज गाइज अगर आपने मिछ चैनल को पितर सब्सक्राइब नहीं किया है तो फिर सब्सक्राइब कर दिजिए को वीडियो को लाइक कर दिजिए और हम आप से मिलेंगे रेडियो होने के थाथ मंदिर के दर्शन कराते हूँ जैसे कि आप देख सकते हैं यहां पर बहुत सारे लोग नीचे बैटे हुए हैं यह फोलोग हैं जिनके ओपर ओप्री हवाओ का बहुत पिशाजों का असर होता है यह यहां पर आके अपने आपको ठीक करते हैं आना ने का जाता है कि यहां प leven के बना जाता है जो सुनेंगे तो इनकी ओवाज होती है कि इनकी अवाज्यों के दर लग जाता है लना में कि ही यहां पर लॉग बाहर से ही बैढ़ा जी महाराजी माहराजी के दर्शन कर रहे हैं इनके ठीक सामने ही शीराम जी का मंदिर है, बिल्कुल उनके मुख के सामने ही शीराम जी दिखते हैं और शीराम जी के ठीक मुख के सामने ही श्रिभाला जी दिखते हैं, तो तो काईज अब हम फाइनली मंदिर के अंदर आ गए हैं और अब हम उनके दर्बार में जा रहे हैं यही है बालाजी महारास सभी दर्शन कर लिजिए जय हो बालाजी महाराजी Dort Vet बाला मेहंदीपूर बाला जी गए हैं बाइ फ्रेंड्स फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में